नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एसटीजी के चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं कि क्या है यूपी में इन सात सीटों पर ईवीएम की हैक करने की सच्चाई, क्या ईवीएम को टैम्परिंग की जा सकती है। आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि कुछ आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पर आपको कुछ स्क्रीनशॉट दिखाई दे रही होगी। आज इसी के हम पड़ताल करने वाले हैं और पूरी सिलसिलेवार ढंग से हम आपको बताएंगे कि क्या ईवीएम में टैम्परिंग करना यानी उसमें छेड़छाड़ करना पॉसिबल है या नहीं है। यानी कि 23 मई मतगणना वाले दिन कुछ स्क्रीनशॉट वायरल हो रहे हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन दिखाई दे रही है टेलीविजन स्क्रीन पर। यूपी के अलग-अलग लोकसभा सीटों पर मतगणना के दावा किया गया है। इन सभी सीटों पर भाजपा उम्मीदवार को दो लाख ग्यारह हजार आठ सौ बीस वोट है और कांग्रेस उम्मीदवारों को एक लाख चालीस हजार दो सौ पंचानवे वोट मिले हैं। खास बात यह है कि इन सभी को लगभग एक ही है, यानी आप आंकड़े की बात करें तो सबकी वैल्यू एक ही है। ये सारे स्क्रीनशॉट बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर बारह बज के तीस मिनट यानी पाँच मिनट के अंदर ये सारे चीजों को सर्कुलेट कराया गया है। यूपी के बस्ती और बागपत और बलिया और बुलंदशहर, बाराबंकी, बिजनौर और सुल्तानपुर सीटों पर इन स्क्रीनशॉट को शेयर करके ईवीएम की गड़बड़ी की बात कही जा रही है। अब बात करते हैं कि वायरल पोस्ट में दावा किया जा रहा है कि ईवीएम के सेट किए अलग-अलग सेटिंग यानी सेटिंग के करके यानी ईवीएम को सेट किए गए अलग-अलग सीट पर भाजपा प्रत्याशी को एक ही वोट कैसे मिले, यानी एक जैसा वोट आपको कैसे मिला। यानी हर, जैसा कि आप स्क्रीनशॉट में देख रहे होंगे, हर यानी लिस्ट में बीजेपी को ही दो लाख ग्यारह हजार आठ सौ बीस अंक कैसे मिला, ये सबसे बड़ा सवाल है। ये स्क्रीनशॉट खूब वायरल हुआ है। अब हम इसकी तहकीकात कर आपको सच्चाई बता रहे हैं। पड़ताल में यह है कि इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट पर हम गए, जिन सीटों को लेकर दावा किया जा रहा है, उम्मीदवार को मिले वोट को वायरल पोस्ट को दावा किया जा रहा है, आंकड़ों को मिलाया, दोनों को दूर दूर तक कोई समानता नहीं है। यहां तक कि स्क्रीनशॉट में भाजपा और कांग्रेस प्रत्याशी के सामने जितना वोट दिखाया गया है वो भी फाइनल काउंटिंग से कम या ज्यादा है। यानी मजेदार की बात यह है कि बागपत और बलिया में कांग्रेस प्रत्याशी चुनावी नहीं लड़ रहे थे और दावा किया जा रहा है स्क्रीनशॉट में, जबकि शेयर में हो रहे मैसेज के सामने एक लाख चालीस हजार दो सौ पंचानवे वोट लिखा गया है। अन्य सीटों पर कांग्रेस उम्मीदवार को मिले मतों की संख्या कम है, यानी सीट को स्क्रीनशॉट शेयर किया जा रहा है। बीजेपी और कांग्रेस कैंडिडेट से मिले वोट की संख्या आप टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। तो निष्कर्ष में क्या निकल के सामने आता है, ये दावा पूरी तरह से फर्जी है, इसमें ना कोई और है ना छोर है। इस तरह से फर्जी खबरें खबरें के झांसे में ना आइए।
आपसे इस तरह की कोई मैसेज या खबर आपके पास आती है तो आप हमें इस खबर को तहकीकात करने के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं S T G news nine at the rate Gmail dot com पर। हम इसके तहकीकात का सच्चाई का पता करेंगे। तो वक्त हो गया है विदा लेने का। देश दुनिया के तमाम खबरों के लिए बने रहिए STG NEWS चैनल के साथ। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक कीजिए। धन्यवाद।